जिन्दगी में सिर्फ दोई लोग ऐस अपल होते हैं एक वो जो सोचते हैं लेकिन करते नहीं और दूसरे वो जो करते हैं मगर सोचते नहीं तेरे गिरने में तेरी हार नहीं तू इंसान है कोई अफतार नहीं इसलिए गिर, उठ, चल और दोड क्योंकि जिंदगी संग्षिपत कोई सार नहीं अगर जिंदगी में कुछ पाना है तो अपने तरीके बदलो, इुरादे नहीं जो चाहा वही मिल जाना सफलता है जो मिला है उसको चाना परसंता है जिंदगी में किसी दूसरे का टाइम पास बनने से बेतर है आप अपने करियर पर फोकस करे अगर तुम्हारे अंदर कुछ पाने की इच्छा है तो तुम्हारे लिए जिन्दगें कुछ भी असंबव नहीं मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है जिन्दगी का हर पहलू इंतेहान होता है दरने वाले को नहीं मिलता इस जहां में कुछ भी लेकिन लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है शेर छलांग बाणने के लिए एक कदम पीछे लेता है इसी तरह जब जिन्दगी तुम्हें पीछे दकेलती है तो कमर कसले क्योंकि जिन्दगी तुम्हें एक उच्छी छलांग देने के लिए तयार है जब लोग पूछते हैं कि आप काम क्या करते हो दरसल वो हिसाब लगाते हैं कि आपको इज़त कितनी देनी है अपने स्ट्रगल को तब तक सिक्रेट रखिए जब तक आप सफल नहीं हो जाते जिन्दगी में आप कितनी विवार हारे ये माइने नहीं रखता क्योंकि आप जीतने के लिए पैदा हुए हो जिन्दगी में मुसीबत आए तो घबराना मत गिरकर उठने वाले कोई बाजिगर कहते हैं किसी काम को करने के लिए रिस्क से कभी मत घबराना क्योंकि उस काम में या तो जीत मिलेगी या फिर सीख मिलेगी जीतो और हार आपकी सोच पर डिपैंड करते हैं माल लो तो हार गए ठाल लो तो जीत गए जिन्दगी जीने के सिर्फ दो ही तरीके हैं पहला जो पसंद है उसे हासिल करना सीखो और दूसरा जो हासिल है उसे पसंद करना सीखो दुनिया का डर नहीं है जो तुझे उड़ने से रोक रहा है कैतो तो खुद अपनी नजरी के पिंजरे में है जिन्दगी में कभी रास्तों को मत बदलो बलके अपने रास्ते खुद बनाओ अगर तुझे हारने से डर लगता है तो जीतने की च्छक कभी मत करना